सो हे गाइस, कैसे आप सब लोग? I hope कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। मेरा नाम है मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. और ये चल रही है हमारी Photoshop की सीरीज जिसके अंदर हम बिल्कुल जो है एडवांस से लेके बिल्कुल बेसिक से लेके एडवांस तक जो है हम Photoshop को जो है सीखने वाले हैं और साथ ही साथ अपनी ग्राफिक डिजाइनिंग को भी आगे से आगे जो है बढ़ाने वाले हैं, राइट। सो आज की हमारी जो टॉपिक है वो है shape tool, ठीक है। Photoshop के अंदर एक होता है shape tool और उसके बारे में जो भी चीज़ें हम जान सकते हैं वो सारी की सारी जो भी चीज़ें हम उसके साथ में कर सकते हैं, प्ले कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें जो आज की इस वीडियो के अंदर हम कवर अप करने वाले हैं, ठीक है। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। तो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए यहाँ पे हमारे पास में ये जो एरो दिख रहा है, एरो के नीचे वाला जो टूल होता है हमारा, ये होता है shape tool, ठीक है। इसमें बहुत सारे टूल्स होते हैं, सारे टूल्स के बारे में देखेंगे। स्टार्ट करते हैं पहले रेक्टेंगल से। अभी देखिए मैंने रेक्टेंगल सेलेक्ट किया, यहाँ पे हमारे पास में एक लेयर है तो मैं एक नई लेयर क्रिएट कर देता हूँ। मैंने पहले भी आपको रिसेंट वीडियोस में भी बोला था कि जब भी आप नया कुछ करने जा रहे हो तो पहले एक लेयर क्रिएट कर लो, ठीक है। लेयर कहाँ से क्रिएट होती है? ये वाले आइकन से, ठीक है। ओके, स्टार्ट करते हैं। तो shape tool में बेसिकली हम क्या करते हैं, यहाँ पे जो है अपना शेप को क्रिएट करते हैं। कैसे, मैं वापस एक बार करके दिखाता हूँ। Shape tool पे गए, क्लिक, ड्रैग और जैसे भी आप जितना भी क्रिएट करना चाहते हो क्रिएट कर सकते हो। Let's say आपके पास आपके माइंड में एक साइज है कि हाँ भाई इतना बाई इतना का मेरे को जो है स्क्वायर चाहिए, राइट। तो आप देख सकते हैं हमारे पास में जहाँ पे हम बना रहे हैं तो उसके साथ में विड्थ और हाइट भी लिख करके आ रही है, तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं। बट let's say आपको नहीं समझ में आया यार, एग्जैक्टली आप नहीं बना पा रहे, राइट, तो आप क्या कर सकते हो, क्रिएट करके छोड़ सकते हो। जैसे आप क्रिएट करोगे तो आपके साइड में एक ऐसा प्रॉपर्टी पैनल ओपन हो जाएगा। If in case नहीं होता है, don't worry, मैं इसको बंद करता हूँ। विंडोज में जाइए, यहाँ पर हमारे पास में आता है प्रॉपर्टीज ऑप्शन, राइट। इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास में सेम प्रॉपर्टी पैनल ओपन हो जाएगा, ठीक है। ओके, सो अब यहाँ पे सारी सेटिंग्स देखते हैं इसके बारे में कि क्या है सेटिंग्स, क्यों है सेटिंग्स, सारी चीजें, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो ये विड्थ हाइट, अगर आपको ये मैंने अभी बताया कि अगर आपको विड्थ और हाइट आपके हिसाब से चाहिए, let's say मुझे 400 बाय 400 का चाहिए तो मैंने 400, और ये लिंक है तो इसलिए ऊपर वाला सेट किया तो नीचे वाला भी हो गया। लिंक हटाइए तो आप 400 बाय 400 भी कर सकते हैं, लाइक this, right. Link लगा दिया, जैसे अब मैंने एक को लगा दिया तो अगर ऊपर वाला मैं 400 कर रहा हूँ तो उसके एस्पेक्ट रेशियो में जो भी नीचे वाला होना चाहिए वो अपने आप जो उसको ले लेता है, ठीक है। एक एज एन एग्जांपल, चलो मैं इसको 500 कर देता हूँ, see this, right. So I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा विड्थ हाइट के बारे में, ठीक है। एक्स वाई बेसिकली और कुछ नहीं, पोजीशन के बारे में है तो वो आपके ऊपर आता है टोटली, ठीक है। ये एंगल है तो रोटेशन ऑफ एंगल आप कितना रखना चाहो, रोटेट कितना करना चाहते हो वो आपके ऊपर है। नहीं करना चाहते हो तो आप यहाँ पे जीरो कर सकते हो, that's it, ठीक है। ओके, और यहाँ पे हमारे पास में फ्लिप का आता है ऑप्शन। ये बेसिकली फ्लिप हो रहे हैं, लेकिन क्योंकि अभी हमारे पास में एक स्क्वायर है तो ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये फ्लिप हुआ है कि नहीं। इसको अपन जब ट्रायंगल बनाएंगे तब अपन देखेंगे, तब ये आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है।
ओके, सो आगे बढ़ते हैं। सो ये आता है फिल। फिल बेसिकली आता है हमारा कलर के लिए। तो जैसे मैं फिल पे क्लिक करता हूँ तो हमारे पास में एक ऐसी विंडो ओपन हो जाती है। उसमें सबसे पहला होता है नो कलर, मतलब कि इसमें अभी कोई कलर नहीं है, ठीक है। एक आता है हमारे पास में that is okay, ये इसके बारे में जानने के लिए कि नो कलर हुआ है कि नहीं हुआ है, वो अभी अपन आगे देखेंगे, ठीक है। ये आता है solid colour, then gradient. Gradient के बारे में अभी अपन ने नहीं देखा है, तो जब अपन ग्रेडियंट वाला टूल देखेंगे तो उसके अंदर अपन ये सारा कुछ कवर कर लेंगे। फिर लास्ट आता है पैटर्न, तो पैटर्न के बारे में भी अपन अभी देख लेते हैं। पहले स्टार्ट करते हैं सॉलिड कलर से। तो सॉलिड कलर के अंदर हमारे पास में कुछ बने हुए प्रीसेट्स भी होते हैं, और ये जो रिसेंटली यूज कलर्स है ये वो सारे जो कि मैंने रिसेंटली यूज किए हैं, राइट। और ये आता है हमारे पास में कलर पैनल। तो अगर आपको मैनुअली कलर सेलेक्ट करना है तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो, तो आपके उसमें कलर विंडो ओपन हो जाएगी। आप जो भी कलर सेलेक्ट करना चाहो वो कर सकते हो, एंड then click okay, तो आपके यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा, ठीक। ये होता है आपका फिल। फिर आता है स्ट्रोक। स्ट्रोक क्या करता है, बेसिकली हमारी जो आउटलाइन है उसी को हम जो स्ट्रोक बोलते हैं, ठीक है, और कुछ नहीं। अब देखिए यहाँ पे अगर मैं करके देखूँ तो मैं यहाँ पे एक कलर ले लेता हूँ, let's say green, ठीक है। यहाँ पे देखिए तो आपको जो है हल्की सी साइड पे एक बॉर्डर दिखने लग गया है जो कि ग्रीन कलर में है, राइट। और अगर आप इसको बढ़ाना चाहो कि क्योंकि बहुत पतला है तो ये उसका पॉइंट्स है, तो आप इसमें बढ़ा सकते हैं पॉइंट्स के अंदर, राइट। तो अब अगर आप देखें, मैं जूम आउट करता हूँ तो जैसे जैसे मैं बढ़ाऊंगा ये इसका जो साइज है वो इंक्रीज होता जाएगा, राइट। ये होता है आपका स्ट्रोक। ओके, अब इसके बारे में कुछ और प्रॉपर्टीज भी होती हैं, वो अपन आज की इस वीडियो के अंदर नहीं कवर करने वाले। वो जब अपन आगे बढ़ेंगे पेन टूल के बारे में देखेंगे, डायरेक्ट सिलेक्शन टूल वगैरह देखेंगे, उसमें कवर करेंगे, ठीक है। वो आज के लिए अभी अपन उसमें कोई कवर नहीं करने वाले, ठीक है। अभी क्योंकि ये सिर्फ आउटसाइड में हो रहा है, अपन इसको इनसाइड में भी ला सकते हैं, इसको सिर्फ स्ट्रोक बनाना वो भी कर सकते हैं, एवरीथिंग, ठीक है। अच्छा, let's say stroke लगा हुआ है, स्ट्रोक को हटाना है तो स्ट्रोक के अंदर ही जाइए, नन है तो नन कर सकते हो, ठीक है। तो ये स्ट्रोक है। ये पैटर्न में अगर आप देखें तो पैटर्न में बने बनाए पैटर्न्स हमारे पास में पड़े रहते हैं, तो आप इनका भी यूज कर सकते हो, राइट। सो ये सारी चीजें होती है आपकी पैटर्न के अंदर। ओके, मैं एक बार स्ट्रोक को नन करता हूँ और let's say pattern में चलते हैं। सो मेरे पास कुछ मैंने बनाए हुए पैटर्न भी है और जो बाय डिफॉल्ट हमारे पास में फोटोशॉप के पैटर्न्स आते हैं वो पड़े हैं, ठीक है। मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ सारे के सारे जो मैंने बनाए हैं, राइट। ये सारे वो पैटर्न्स हैं जो मैंने यूज कर रखे हैं और मैंने खुद क्रिएट किए हैं। अभी कैसे क्रिएट करते हैं वो सब अपन आगे आगे जो है देखते चले जाएंगे, ठीक है। तो इसको अभी के लिए मैं फिल पे रख लेता हूँ, ठीक है। ओके, फिर आता है हमारे, let's say हमारे पास में इसको थोड़ा सा मेरे को राउंड करना है शेप्स को, राइट। सो ये हमारे पास में आता है राउंडनेस, कितना ज़्यादा राउंड करना है वो आपके ऊपर है, ठीक है। अगर मैंने ऐसे पूरा फुल राउंड कर दिया तो ये जो है एग्जैक्ट सर्कल बन जाएगा, because अभी मेरा विद हाइट जो है एकदम कांस्टेंट है, राइट। ओके, सो ये होता है अपना रेक्टेंगल टूल, राइट। ओके, ये साथ में अगर let's say आपको प्रॉपर्टीज विंडो पे नहीं जाना है, सेम सेटिंग सारी की सारी सेटिंग्स जो है आपको यहाँ पे करनी है, राइट। यहाँ पे विड्थ हाइट हमारे पास में आ गई है, ठीक है। कलर स्ट्रोक वगैरह चेंज करना तो ये फिल है, ये स्ट्रोक है, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। यही वो 1 pt यानी कि स्ट्रोक का क्या साइज चाहिए वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। ये कुछ सेटिंग्स होती है यहाँ पे, shape and path and pixel, ये आज नहीं देखेंगे, ये जब अपन पेन टूल के बारे में देखेंगे तब देखेंगे, क्योंकि ये सारी अपन पेन टूल के अंदर अच्छे से यूज कर सकते हैं, ठीक है, इसलिए। सो आगे बढ़ते हैं। सो ये था हमारा रेक्टेंगल टूल। और बेसिकली अगर आपको कॉर्नर पे जाना है तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा उसमें चारों कॉर्नर पे एक पॉइंट्स है। सो ये बेसिकली ये जो है हमारे पास में राउंड करने की चीज़ें हैं, तो कितना आप राउंड करना चाहते हो आप यहाँ से भी कर सकते हो, अदरवाइज अगर आप प्रॉपर्टी में जाते हो तो ये भी हमारे पास में है। तो यहाँ पे आप मैनुअली करना चाहो let's say 100 pixels तो आप वो भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये होता है रेक्टेंगल टूल। इसको डिलीट करते हैं। सेम हमारे पास में एक एलिप्स टूल आता है, इसके अंदर बहुत कम सेटिंग्स होती हैं, राइट। अच्छा, नीचे भी कुछ सेटिंग्स है, वो अपन आज नहीं देखेंगे, वो अपन आगे आगे देखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर सेम फिल, स्ट्रोक और कितना आपको चाहिए वो सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाती है, विद हाइट वगैरह सब कुछ मिलता है सिवाय राउंडनेस के, because ये सर्कल है, राइट। और फिर आता है हमारा उसमें ट्रायंगल। सो ये बेसिकली यही सेम ट्रायंगल है, और ट्रायंगल के अंदर भी आपको ये राउंड करने की चीज़ जो है मिल जाती है, तो आप कितना राउंड करना चाहते हो वो भी कर सकते हो, सेम फिल वगैरह मिल जाता है, राइट। अच्छा, मैं फ्लिप करके आपको दिखाने वाला था, सो let's say ये देखो ये फ्लिप हो रहा है अप डाउन, लेफ्ट राइट में फ्लिप हो भी रहा होगा तो आपको नहीं दिखेगा because अभी हमारे पास में ये सेम है, राइट। सो अप डाउन में क्योंकि अलग अलग है तो दिख रहा है, और ये लेफ्ट राइट भी हो रहा है, बट क्योंकि हमारे पास में लेफ्ट राइट सेम है तो that's why जो है इसका आपको कोई भी इफेक्ट नहीं दिख रहा। फिर आता है पॉलीगोनल टूल। बेसिकली ये हमारे पास में आता है पॉलीगोनल टूल, जिसके अंदर हम जो अपना जैसे कितने साइड्स रखने हैं, तो यहाँ पे 5 दिख रहा है, तो हम साइड्स को इंक्रीज कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। Let's say मेरे को 10 साइड्स चाहिए और मैंने क्रिएट किया तो आपको कुछ इस टाइप का एक स्टार क्रिएट करने को देखने को मिल जाएगा। और ये सेम टूल आपके पास में, आपको शार्प करना है या नहीं करना है, जैसा भी आप करना चाहो आप यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। और अगर आप इसके अंदर और देखें तो यहाँ पे आप जो है इसको और अगर ज़्यादा कम, बहुत ज़्यादा भी नहीं लेके जा सकते, राइट। और कम के अंदर आप ज़्यादा से ज़्यादा 2 लेके जा सकते हो, that's it, क्योंकि 2 डायमेंशनल हो जाएगा फिर वो, राइट। चलिए ओके, इसको ओके करते हैं। और सेम इसके अंदर भी सेम चीज़ें होती हैं, जैसे कि अगर अपन इसमें चलें सेम चीज़ें होती हैं, फिल वगैरह स्ट्रोक वगैरह जो भी रहेगा वो सेम रहेगा, ठीक है। जितनी भी शेप्स हैं सबके अंदर सेम चीज़ें वर्क करती हैं। और एक लास्ट टूल हम देख लेते हैं, that is line tool. Basically line tool हमारे पास में ये जो 5 पिक्सल्स है ये लाइन के लिए होता है कि कितनी मोटी लाइन आपको चाहिए, राइट। सो जैसे अब हमने लाइन बनाई तो 5 पिक्सल्स की थिकनेस है। अगर मैं इसको कम करना चाहूँ, let's say मेरे को 1 पिक्सल की लाइन चाहिए तो आप देखिए लाइन बनी है लेकिन बहुत पतली बनी है कि आप ऐसे जो है नहीं देख पा रहे, ठीक है। और अगर हम देखा जाए तो अगर इसको मैं बढ़ाऊँ तो यहाँ पे हम जो है let's say 100 pixels की लाइन बनाना चाहूँ मैं वो भी बना सकता हूँ, राइट। सो बेसिकली एक पूरा रेक्टेंगल हम यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं विद the line, right, और कुछ नहीं। चलिए अब यहाँ तक I hope कि आपको जो है अच्छे से समझ में आया होगा। और इसके अंदर आपको क्या करना है, सिर्फ प्रैक्टिस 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 करनी है, तो उससे क्या होगा आपकी जो है शेप्स के अंदर एक काफ़ी अच्छी नॉलेज आपको जो है हो जाएगी, राइट। चलिए तो फिर मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए till then stay safe, good bye.